जै शनी देव प्रेवक्त गणों मैं गुरु रजनीश रिशी शनी पीठ मंदिर 16 बटा 24 इस्ट पटेल नगर से आप सभी व्यक्तियों को जो अपनी किसी न किसी परेशानी को लेकर परेशान हैं क्या है वो परेशानी किसी भी प्रकार की क्यों न हो उन सभी व्यक्तियों की परेशानी को दूर करने के लिए आप सभी लोगों की बिना किसी फीस के मदद करने के लिए हर शनीवार यहाँ पर सुबह 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक जनता दरबार लगा रहा हूं आप सभी व्यक्ति जो मुझसे परामस करके मेरे छोटे छोटे उपायों का प्रियोग करके अपनी विभिन में परकार की परेशानियां दूर करना चाहते हैं चाहें वो मेरेज की परेशानी हो, मेरेज की परेशानी हो, पढ़ाई लिखाई से संबंदित परेशानी हो, पढ़ाई लिखाई में मनना लगने से संबंदित परेशानी हो, नौकरी की समस्या हो या प्रमोशन की समस्या हो, विदेश जाना हो या विदेश में रहते हैं प कोले बटा 24 इस्ट पटे लगर नई दिल्ली में सुवए 11 वजे से लेकर दुपहर दो बजे तक हर शनीवार को आपकी सेवा में उपलब्द हूँ किन्तु मुझसे मिलने आने से पहले एक बात का अवश्य दिहान रखे हैं हमारे शनी पीठ मंदिर में भोग लगाने के लिए कोई फल का परशाद, कोई मिठाई या कोई ड्राइफूट का भोग लगाने के लिए अवश्य घर से लेकर आएं या रास्ते में से लेकर आएं गुरुजी इसे शत्र या एनमी को शर्टाप करने के लिए किस शाबर मंत्र का प्रयोग करना चाहिए प्रिय भक्तगणों अपने दुशुमन को, अपने शत्रू को, अपने एनमी को फार्टू बोलने से रोपने के लिए यानि उसके मूँ को बंद करने के लिए यानि उसे शटक करने के लिए जिस शाबर मंत्र का प्रयोग दिया जाता है वह इस प्रिकार से है एक भोज पर फिर पर इस मंत्र को लिखकर उसके भीच में अपने शक्त्रू का नाम लिखें फिर मेर की गोली बनावे जुआर के दाने उसके उपर डालना और उस गोली को शक्त्रू के घर के जुआर के बाहर जमीन खोद कर उसके दरवाजी के बाहर गार दे या उस सक्तुल के मकान के पीछे गार देंगे तो सक्तुल का मूँ इस्तंबित हो जाएगा उसका मूँ बंद हो जाएगा वे शटक हो जाएगा मंद इस प्रिकार से है ओम श्री आदी कुरान को उस एक अलग एक ही समट एक ही धनी एक ही आधार एक गुसाईएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए करने से शत्रु का अनर्गल बोलना बिनावात के आपको परिशान करना मुझ चलाना बंद प्रेभक्त करूं मैं गुरु रजनी शरी शिशानी पीठ मंदिर 38 पटा ठारा इस पटे लगने दिल्ली से आज कोने आप सभी की समझ प्रस्ततु आहूं आप सभी के लिए एक शक्त प्रतिशाली चमतकारी सुदर्शन लॉकिट को लेकर यह सुदर्शन लॉकिट जो आप अपने गले में धारण करके अपने जीवन में सभी प्रकार की परिशानियों को दिमे दिमे करके दूर कर सकते हैं इस सुदर्शन लॉकिट के अंदर सभीस्त नवगरह देवताओं का रतन या उपरतन लगा हुआ है प्रतेक रतन उस गृह देवता के तांत्रिक भीज मंत्रों के द्वारा स्वेम मेरे द्वारा अभिमंतित है प्रांट पतिष्ठित है और जागरत है साथ ही साथ इसके नीचे जो भगवान विश्नु के सुदर्शन चक्र का प्रतीक इस प्रत्वी पर उपस्थित रतन है जिसे हम गौंती चक्र के नाम से जानते हैं ये गौम्ती चक्र भवान विष्णू के सुदर्शन चक्र का प्रतीक है जो आपके सभी प्रकार की परिशानियों को दूर करने में समर्थ है इस शक्तिशाली गौम्ती चक्र वाले सुदर्शन लॉकिट को धारण करने वाला व्यक्ति धीमे धीमे करके अपनी सभी प्रकार की परिशानियों को दूर करते हुए अपने जीवन में सुक उसान्ती, सौभध्य और आनंद की प्राप्ति करता चला जाता है अपने जीवन में खुशियां प्राप्त करता चला जाता है धीमे धीमे करके उसकी समस्तिशाली की परिशानिया दूर होती चली जाती है तो वो सभी यक्ति जो मेरा वीडियो देखते हैं वो तो बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे मेरे वीडियो के बीच में आप ही लोगों के बहुत सारे वीडियो लगे होते हैं जिसमें आप जैसे भाई बहन बोल रहे होते हैं कि उन्हों ने मेरे द्वारा दिए गए उपाए से किस प्रकार से अभूत-पूर्व फाईदा उठाया था उनकी परेशानिया किस प्रकार से अभूत-पूर्व रोप से दूर हो गई हैं और वो निजनत-तरकी के मार्क पर आगे पढ़ते चले जा रहे हैं यह सब परमपिता परमात्मा की उस साधना के फल सरूप है जो मैं पिछले 32 वर्षों से उनके मंतरों की विभिन्न मंतरों की साधना नित्य प्रती करता हूँ उस साधना की फल सरूप मेरे को जो शक्ती प्राप्त हुई है उसी शक्ति से यह डिवे सुदर्शन लॉकिट को मैं मंतर सिद्ध करता हूँ प्राण पतिष्टित करता हूँ और जागनत करता हूँ साथी साथ मैं आप लोगों के लिए इस लॉकिट के साथ उन सभी लोगों को लिए जो इस लॉकिट को खरीदेंगे उनको प्रभू साधना की अनुपम अनमोल पुस्तक जो आपको पूरी दुनिया में हमारे अलावा कहीं नहीं मिलेगी क्योंकि इसका एक एक शब्द मेरे सुम के द्वारा रचित है जिस साधना को मैं पिछले 32 वर्षों से कर रहा हूँ वही साधना अपने जीवन के अंतिम पड़ाओं में आकर मैं आप सभी लोगों को सुपुर्द करता हूँ ताकि आप इस साधना के बल पर अपने जीवन में परमपिता परमातमा की डायरेक्ट कृपा डायरेक्ट आशिरवाद प्राफ्त कर सके और अपनी सभी प्रकार की परिशानिया को दूर कर सके इस अद्वुत पुस्तक में जिसमें विविन देवी देवताओं की विविन प्रकार की साधना प्रापर तरीके से बताई गई है प्रापर साधना की डिटेल दी गई है उस साधना के फलसरोप आप अपने जीवन में परंपिता परमात्मा के दिवे करपा निरंतर प्राप्त कर सकते हैं तो यह साधना की पुस्तक हमारी मंदिर की और से शनी पीठ मंदिर की और से निशुल को वित्रन के लिए है जो व्यक्ति यहां आकर इस पुस्तक को फ्री अफकॉस लेना चाहते हैं उन सभी का स्वागत है वो बिना किसी चीज़त के आकर ले जा सकते हैं किन्तो जो लोग खाली इस पुस्तक को घर बैठे प्रात करना चाहते हैं उनके लिए निश्यत रूप से एक पोस्टिंग पोस्टेज का कोरियर चार्जेज और शेपिंग और पैकेजिंग के जो खर्चें हो उनको अवश्य ही देने पड़ेंगे तो जो भी व्यक्ति इस अद्भुत और जमतकारी सुदर्शन लोकिट को अपने नाम की पूजा के अनुसार मंगवाना चाहते हैं मंत सित्पांपति से जागरत जिसे मैं स्वेम करता हूँ उसे घर बैठे प्राप करना चाहते हैं तो बिना किसी जिजक के आप इस सुदर्शन लोकिट के लिए हमें इस्क्रीन पर आ रहे हैं नंबरों पर रिक्वेस्ट कर सकते हैं उसके लिए डारेक्ट मुबाइल एप पर भी जाकर आप इसको ओर्डर कर सकते हैं जो इसकी पर मुबाइल एप आ रही है आप इस लोकिट के लिए आप वहां पर कर सकते हैं तो यह डिवे सुदर्शन लोकिट आपको घर बैठे चाहें आप हिंदुस्तान की किसी भी कौने में रहते हूं चाहें विश्वत के किसी भी कौने में क्यों ना रहते हूं आपको अवश्य भीज दिया जाएगा नमस्ते गुरू जी मेरा नाम सचीन मैरियान ऐसे मेरी लाइफ में बहुत प्रोब्मन हो रही थी मुझे घर बनाने में बहुत ज़्यादा परसानियों के सामना करना पड़ रहा था फिर एक दिन मैंने आप गुरू जनीश रिशी जी की वेडियो देखी सोसल साइट पर फिर मैंने गुरू जी से अपोईटमेट लेने के बाद गुरू जी ने मुझे पूजा करने की सही विदी और तरीका बताया जिसके कारना आज मेरा घर बनने लग गया है और मेरी परस परसनल प्रोब्लम दूर हो गई है जिससे की मैं गुरू जी का धन्यावाद करना चाहता हूं थैंक्यू गूरू रोजी नीश रिशी जी धैंक्यू गूरु मारुकमणी देवी यह इदि आप किसी को भी कोई प्रोब्लम हो और तो गूरू जी से कॉंटक्ट करें थैंक्य मेरा नाम सत्यम है, मैं होकला फेस्ट वन से बिलांग करता हूँ, और 10 में मुझे पढ़ाई में बहुत मुश्किल होती थी, जब भी मैं पढ़ने बढ़ता था था तो मुझे अलग-अलग चीज़े माइन आखती है, मैं मेरा कंसेंट्रेशन रूद आगा था, तो पापा ने मुझे रजनीज बाबजे के पास लेकर आए, तो आज हम दुबारा आएं, क्योंकि मेरे टूल के बूट पास आ गया है, तो किस वेसे हम नहीं आ पाएते पहले तो आ जाए हैं, और आज वो अंगुठी रिक प्रिस करवाना है, तो आप भी आ सकते हैं, मेरे तरह जो क्योंकि जाएंग।